कक्षा साथ के सामाजिक विज्ञान पाठ्थे क्रम के अंतरगत भुगोल की ध्वनी पाठ्थे पुस्तक हमारा परियावरण आए अब सुनते हैं अध्याय चार शीर्षक है वायू और आए अब सुनते हैं पाठ प्रिष्ट संख्या बीस अध्याय चार वायू हमारी प्रिथ्वी चारों और से वायू की घनी चादर से घिरी हुई है जिसे वायू मंडल कहते हैं प्रिथ्वी के सभी जीव जीवित रहने के लिए वायू मंडल पर निर्भर हैं यह हमें सांस लेने के लिए वायू प्रदान करता है एवं सूर्य की किरणों के हानिकारक प्रभाव से हमारी रक्षा करता है। यदि सुरक्षा की यह चादर ना हो तो हम दिन के समय सूर्य की गर्मी से तप्त होकर जल सकते हैं। एवं रात के समय ठंड से जम सकते हैं। अतह यह वह वायू राशी है जिसने पृत्वी के तापमान को रहने योगे बनाया है। वायू मंडल का संगटन क्या आप जानते हैं कि जिस वायू का उपयोग हम सांस लेने के लिए करते हैं, वास्तों में वह अनेक गैसों का मिश्रण होती है। नाइट्रोजन तथा ऑक्सिजन ऐसी दो गैसे हैं जिनसे वायू मंडल का बड़ा भाग बना है। कारवन डाय ओक्साइड, हीलियम, ओजोन, आरगान एवं हाइड्रोजन कम मातरा में पाई जाती है। इन गैसों के अलावा धूल के छोटे-छोटे कन भी हवा में मौजूद होते हैं। चित्र संख्या 4.1 में वृत्ता रेख दिया गया है, जिसमें वायू के विभिन संघटकों के प्रतिशत दर्शाए गए हैं। आईए, एक नज़र डालते हैं इस चितर पर, चितर संख्या 4.1, और यहां वायू के विभिन संघटकों के प्रतिशत दर्शाए गए हैं, जैसे ऑक्सिजन इस वातोरण में 21 प्रतिशत, नाइट्रोजन 78 प्रतिशत, अन्य सभी मिलकर के 0.04 प्रतिशत, और कार्बन डायकसा 0.03 प्रतिशत है, और आरगान 0.93 यानि 0.93 प्रतिशत है, इसी फ्रिष्ट में एक बॉक्स दिया गया है, और बॉक्स का शिर्षक है क्या आप जानते हैं, यहां इस प्रकार से वर्डन है, कार्बन डायकसाइड वायू मंदल में फैल कर प्रित्वी से विकिरित उश्मा को प्रित्वी पर रोक कर ग्रीन हाउस प्रभाव पैदा करती है, इसलिए इसे ग्रीन हाउस गैस भी कहते हैं, और इसके अभाव में धर्ती इतनी ठंडी हो जाती कि इस पर रहना असंभा होता, किन्तु जब कार्खानों एवं कार के धुएं से वायू मंदल में इसका स्तर ब परिवर्तन हो सकता है, इसे भू मंदलीय तापन या ग्लोबल वामिंग कहते हैं, तापमान में इस व्रिधी के कारण प्रित्वी के सबसे ठंडे प्रदेश में जमी हुई बर्फ पिगलती है, जिसके परिणाम स्वरूप समुद्र के जलस्तर में व्रिधी होती है, जिससे 38 शेत्रों में बाढ़ आ जाती है, दीर अवधी में इसके कारण जलवायू में अत्यधिक परिवर्तन हो सकता है, जिसके फलस्वरूप कुछ पौधे एवं पशु लुप्त हो सकते हैं, बॉक्स के बाद आएए अब सुनते हैं, प्रिष्ट बीस का पाठ, नाइट्रोजन वायू में सरवाधिक पाई जाने वारी गैस है, जब हम सांस लेते हैं, तब फेफडों में कुछ नाइट्रोजन भी ले जाते हैं, और फिर उसे बाहर निकाल देते हैं, परन्तु पौधों को अपने जीवन के लिए नाइट्रोजन की आवरशक्ता होती है, प्रिष्ट सं लेकर इसका स्वरूप बदल देते हैं, जिससे पौधे इसका प्रयोग कर सकें, ऑक्सिजन वायू में प्रचुरता से मिलने वाली दूसरी गैस है, मनुष्य तथा पशू, सांस लेने में वायू से ऑक्सिजन प्राप्त करते हैं, हरे पादप, प्रकाश, संसलेशन द्वा ओक्सिजन उत्पन्न करते हैं, इस प्रकार वायू में ओक्सिजन की मातरा समान बनी रहती है, यदि हम ब्रिक्ष काटते हैं, तो यह संतुलन बिगड़ जाता है, कार्बन डायकसाइड अन्य महतोपूर्ण गैस है, हरे पादप अपने भोजन के रूप में कार्बन डायकस की मातरा पादपों द्वारा प्रयोग की जाने वाली गैस के बराबर होती है, जिससे यह संतुलन बना रहता है, परन्तु यह संतुलन कोईला तथा खानिज तेल आदी इंधनों के जलाने से गड़बड़ा जाता है, वे वायू मंडल में प्रतिवर्ष करोडों टन कार्ब कार्बन डायकसाइड की बढ़ोतरी करते हैं, परिनाम स्वरूप कार्बन डायकसाइड का बढ़ा हुआ आयतन प्रिथवी पर मौसम तथा जलवायू को प्रभावित करता है, इसी प्रिष्ट 21 पर एक बॉक्स और बॉक्स का शिर्षक है, क्या आप जानते हैं, जब गरम होती है, तो फैलती है, और हलकी होकर उपर उठती है, थंडी वायू सघन और भारी होती है, इसलिए इसमें नीचे रहने की प्रवृत्ती होती है, गरम वायू के उपर उठने पर आस पास के क्षेत्रों से थंडी वायू रिक्त स्थान को भरने के लिए वहां आ जाती है इस प्रकार why you chakra चलता रहता है इसी प्रिष्ट 21 पर एक और box है और इसमें हम देख सकते हैं समाचार पत्रों के headlines या news item और इसमें कुछ शीर्षक दिये हुए हैं सबसे पहला शीर्षक top scientists offer way out of global warming दूसरा caption है warming unstoppable तीसरा caption है global warming projection और यहां पर विश्व का मांचितर दिखाया गया है और अलग-अलग रंगों के द्वारा global warming के स्तर को दिखाया गया है एक caption और CO2 level at 800,000 year high इसका अर्थ हुआ कि carbon dioxide का जो वायू मंदल में स्तर है वो पिछले 800,000 वर्षों में सबसे अधिक उंचे स्तर पर है एक caption और उसका शीर्षक है global sunscreen likely thinned और इसके बारे में हम जान सकते हैं कि वायू मंदली ये परत जो है वो पतली होती जा रही है एक caption और this winter was warmest on record US अमेरिका के किसी समाचार पत्र का ये caption है और जिसका अर्थ ही है कि इस बार की जो शरद रितु है वो सबसे अधिक गर्म रितु महसूस की गई एक और caption और उसका टाइटल है global warming और एक आखरी caption यहां पर है और उस caption में इस प्रकार से लिखा हुआ है global warming can bring back जुरासिक एरा और इसके नीचे लिखा है इसे पढ़ें एवाँ मनन करें और पता लगाएं क्या भूमंडलिये तापन आज के विश्व में एक गंभीर समस्या है प्रिश संख्या 22 वायू मंडल की सन रचना हमारा वायू मंडल पांच परतों में विभाजित है जो प्रिथवी की सतह से आरंभ होती है यह है क्षोभ मंडल समताप मंडल मध्य मंडल वाहय वायू मंडल एवं बहिर मंडल चित्र संख्या 4.2 में वायू मंदल के विभाजन को दिखाया गया है सबसे उपर है बहिर मंदल और इसकी उँचाई लगभग 100-90 km के मध्य है और इसी में वाहिय वायू मंदल भी आता है नीचे 80 से लेकर 50 km की उँचाई तक मध्य सीमा और मध्य मंदल है उसी के नीचे हम चलेंगे, तो पृथवी की सता से 40 से 10 किलोमीटर की उँचाई तक हमें मिलता है समताफ सीमा, समताफ मंडल और ऐसी मंडल के अंदर हम देख सकते हैं कि हवाय जहाज इतनी उँचाई पर उड़ता है, और सबसे नीचे है प्रिथवी से 10 किलोमीटर की उंचाई तक और इसको कहते हैं क्षोब मंडल और शोब मंडल में माउंट एवरेस्ट की चोटी दिखाई गई है इसका अर्थ है कि माउंट एवरेस्ट की उंचाई तक या उससे थोड़ा अधिक उपर शोब मंदल यह सबसे निचली परत का वायू मंदल है अब आईए सुनते हैं आज का पाठ और अब सुनते हैं शोब मंदल क्या होता है यह परत वायू मंदल की सबसे महत्वपूर्ण परत है इसकी आउसत उचाई 13 किलोमीटर है हम सभी मंदल में मौजूद वायू में सांस लेते हैं मौसम की लगभग सभी घटनाएं जैसे वर्षा, कुहरा एवं ओला वर्षन इसी परत के अंदर होती है दूसरा मंदल है समताप मंदल इसके बारे में अभी हमने चित्र वेभी सुना था आईए अब सुनते हैं इसका वर्षन शोव मंदल के उपर का भाग समताप मंदल कहलाता है यह लगभग 50 किलोमीटर की उचाई तक फैला है यह परत बादलों एवं मौसम संबंधी घटनाओं से लगभग मुक्त होती है इसके फलस्वरूप यहां की परिस्थितियां हवाई जहाज उड़ाने के लिए आदर्श होती है समताप मंदल की एक महतोपूर्ण विशेशता यह है कि इसमें ओजोन गैस की परत होती है यह परत सूर्य से आने वाली हानिकारक गैसों से हमारी रक्षा करती है और अब सुनते हैं मध्य मंदल जो हमने इस चितर में देखा था मध्य मंदल यह वायू मंदल की तीसरी परत है यह समताप मंदल के ठीक उपर होती है यह लगभग 80 किलोमेटर की उचाई तक फैली है अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उलका पिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं और अब वर्णन है इसी प्रिष्ट पर वाहिय वायू मंदल वाहिय वायू मंदल में बढ़ती उचाई के कारण तापमान अत्यधिक तीवरता से बढ़ता है आयन मंदल इस परत का एक भाग है यह अस्ती से 400 किलोमीटर तक फैला है रेडियू संचार के लिए इस परत का उप्योग होता है वास्तों में प्रिथ्वी से प्रसारित रेडियू तरंगें इस परत द्वारा पुनह प्रिथ्वी पर परावर्तित कर दी जाती है वायू मंदल की सबसे उपरी परत को बहिर मंदल के नाम से जाना जाता है यह वायू की पतली परत होती है हलकी गैसें जैसे हीलियम एवं हाइड्रोजन यहीं से अंतरिक्ष में तैरती रहती है मौसम एवं जलवायू क्या आज वर्षा होगी? क्या आज दिन साफ होगा और धूप निकलेगी? कितनी ही बार हमने क्रिकेट प्रेमियों के मुह से एक दिवसिये मैच के भविशे पर अनुमान लगाते हुए सुना होगा यदि हम कलपना करें कि हमारा शरीर एक रेडियो है और मस्तिश्क उसके स्पीकर तो मौसम वह है जो इसके नियंत्रन बटनों से छेड़ छाड़ करता रहता है मौसम वायूबंडल की प्रतियक घंटे तथा दिन प्रति दिन की स्थिती होती है आर्द्र एवं गर्म मौसम किसी को भी चिर्चिड़ा बना सकता है जबकि अच्छा हवादार मौसम हमें आनंद देता है और हम घूमने की योजना भी बना सकते हैं मौसम नाट की ये रूप से दिन प्रति दिन बदलता है किन्तु दीर घकाल में किसी स्थान का आउसत मौसम उस स्थान की जलवायू बताता है क्या अब आप समझ गए कि हम मौसम का दैनिक पूरवानुमान क्यों करते हैं तापमान आप प्रति दिन जिस तापमान का अनुभाव करते हैं वह वायू मंदल का तापमान होता है वायू में मौझूद ताप एवं शीतलता के परिमान को तापमान कहते हैं वाईयू मंदल का तापमान केवल दिन और रात में ही नहीं बदलता, बलकि रितुओं के अनुसार भी बदलता है शीत रितु के अपिक्षा ग्रीश्म रितु ज्यादा गर्म होती है आपतन एक महत्वपूर्ण कारक है, जो तापमान के वितरण को प्रभावित करता है शूर्य तप की मात्रा भूमध्य रेखा से धुओं की ओर घटती है इसलिए तापमान उसी प्रकार घटता जाता है क्या अब आप समझ गए होंगे कि धुओं बर्फ से क्यों ढखे हुए हैं? इसी प्रिष्ट संख्या 23 में अब कुछ बॉक्स और आएए देखते हैं ये बॉक्स हमें क्या बताते हैं? सबसे पहला बॉक्स आएए कुछ करके देखें स्थानिय समचार पत्र से 10 दिन की एक मौसम रिपोर्ट लिखें एवं मौसम में बदलाव का अवलोकन करें दूसरा बॉक्स इसका शिर्षक क्या आप जानते हैं? यह जानकर आपको आश्चरे होगा कि प्रिथवी सूर्य की उर्जा के दो अरववें भाग का केवल एक भाग ही प्राप्त करती है इसके नीचे यहाँ पर कुछ चित्र दिये गए है और यह चित्र संख्या 4.3 में है सबसे पहले एक ताप मापी उपकरण का चित्र दिया गया है जिसका काम है ताप मान को मापना एक और उपकरण का चित्र हम यहाँ पर देखते हैं और इसका नाम है वायू दाब मापी, तो इसका कार्य जैसा नाम से ही प्रगठ है कि वायू के दाब को मापता है, एक और चित्र यहाँ पर हम देखते हैं और उसका नाम है वर्षा मापी, और इसका कार्य है वर्षा की मात्रा को मापना, एक चित्र और जो इसी चित्र संख्या 4.3 में है और इस उपकरण का नाम है वात दिगदर्शी यानि पवन की दिशा को ये दर्शाता है प्रिष्ट संख्या 24 यदि प्रिष्ट्वी का तापमान अत्यधिक बढ़ जाता है तो यह इतनी गर्म हो जाएगी कि यहां कुछ फसलें नहीं उग सकेंगी गाओं के अबिक्षा नगरों का तापमान बहुत अधिक होता है दिन के समय में ऐसा फेल्ट से बनी सड़कें एवं धातू और कंक्रीट से बने भवन गर्म हो जाते हैं रात के समय यह उश्मा मुक्त हो जाती है नगर के भीड़ वाले उँचे भवन गर्म वायू को रोक लेते हैं जिससे नगरों का तापमान बढ़ जाता है वायू दाब यह जानकर आपको आश्चर यह होगा कि वायू हमारे शरीर पर उच्च दाब के साथ बल लगाती है किन्तु हम इसका अनुभव नहीं करते हैं यह इसलिए होता है क्योंकि वायू का दाब हमारे उपर सभी दिशाओं से लगता है और हमारे शरीर विपरीत बल लगाता है पृत्वी की सतह पर वायू के भार द्वारा लगाया गया दाब वायू दाब कहलाता है वायू मंडल में उपर की ओर जाने पर दाब तेजी से गिरने लगता है समुद्र स्तर पर वायू दाब सरवाधिक होता है और उचाई पर जाने पर यह घटता जाता है वायू दाब का क्षेतीज वितरण किसी स्थान पर उपस्थित वायू के ताप द्वारा प्रभावित होता है अधिक तापमान वाले क्षेत्रों में वायू गर्म होकर उपर उठती है यह निम्नदाब क्षेतर बनाता है निम्नदाब बादल्युक्त आकाश एवं नम मौसम के साथ जुड़ा होता है कम तापमान वाले क्षेतरों की वायू थंडी होती है जिसके फलसरूप यह भारी होती है भारी वायू निमजित होकर उच्च दाब क्षेतर बनाती है। उच्च दाब के कारण स्पष्ट एवं स्वच्छ आकाश होता है। वायू सदय उच्च दाब क्षेतर से निम्न दाब क्षेतर की ओर गमन करती है। पवन उच्च दाब क्षेतर से निम्न दाब क्षेतर की और वायू की गती को पवन कहते हैं आप पवन को काम करते देख सकते हैं जब यह सड़क पर गिरी पत्तियों को उड़ाती अथ्वा तूफान के समय पेड़ों को उखार देती है कभी-कभी जब पवन धीरे बहती है तो आप इसे महीन धूल या धूए को उड़ाते देख सकते हैं कभी-कभी पवन इतनी तेज होती है कि इसके विपरीत दिशा में चलना कठीन हो जाता है आपने अवर्ष्य अनुभव किया होगा कि तेज पवन में च्छाता लेकर चलना आसान नहीं है तीन अन्य उदाहरन सोचिए जब तेज पवन के कारण आपके लिए समस्या उत्पन्न होई हो पवन को मुख्यत तीन प्रकारों में विभाजित किया जा सकता है और आएए अगले प्रिष्ट पर चलने से पहले इसी प्रिष्ट पर तीन बॉक्स और सबसे पहला बॉक्स है उसका शीरशक है क्या आप जानते हैं तापमान को मापने की मानक इकाई डिगरी सेल्सियस है इसका आविशकार एंडर्स सेल्सियस ने किया था Celsius पैमाने पर जल 0 degree Celsius पर जमता है एवं 100 degree Celsius पर उबलता है दूसरा box क्या आप जानते हैं? क्या आप जानते हैं कि चांद पर वायू नहीं है अत एव वहां वायू दाब भी नहीं है अंतरिक्ष यात्री जब चांद पर जाते हैं तो वे विशेश रूप से सुरक्षित हवा से भरी हुई अंतरिक्ष पोशाक पहनते हैं यदि वे इस अंतरिक्ष पोशाक को न पहने, तो अंतरिक्ष यात्रियों के शरीर द्वारा विप्रीत बल लगने के कारण उनकी रक्त शीराएं फट सकती हैं, जिससे अंतरिक्ष यात्री रक्त स्रावित हो सकते हैं. एक बॉक्स और इसी प्रिष्ट पर और इसका शीर्षक है क्या आप जानते हैं? आएए सुनें, पवन का नाम उसके आने की दिशा के आधार पर निर्धारित होता है. उदाहरन के लिए पश्चिम से आने वाली पवन को पश्चिमी अथ्वा पच्छुआ पवन कहते हैं. प्रिष्ट संख्या पच्चीस स्थाई पवने व्यापारिक पश्चिमी एवं पूर्वी पवने स्थाई पवने हैं. ये वर्ष भर लगातार निश्चित दिशा में चलती रहती हैं. दो मौसमी पवने ये पवने विभिन्य रितुव में अपनी दिशा बदलती रहती हैं. उदाहरण के लिए भारत में मानसूनी पवने. तीन, स्थाई पवने ये पवने किसी छोटे क्षेत्र में वर्ष या दिन के किसी विशेश समय में चलती हैं. उदाहरण के लिए स्थल एवं समुद्री समीर. क्या आपको भारत के उत्तरीक शेत्र की गर्म एवं शुष्क स्थानिय पवन याद है? इसे लू कहते हैं. इसी प्रिष्ट पर चित्र संख्या 4.4 है और उसमें प्रमुख वायू दाब पेटियों के बारे में बताया गया है. तो आएए, जानते हैं उनका विवरण सबसे उपर उच्च दाब, उसके नीचे द्रुविये पूर्वी पवन, उसके बाद अधो द्रुविये निम्न दाब, उसके बाद सनातन पच्छुआ पवन, फिर उपोष्ण उच्च दाब या होर्स अक्षान्ष, और यहां पर हम इस चितर में देख सकते हैं करक रेखा इस प्रिथवी को काटती हुई, और उसके नीचे इस समय हम देख सकते हैं जो प्रमुख वायुदाब पेटियां है, यह पेटी है उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवने, फिर हम यहां देख सकते हैं भूमध्य रेखा ने दाब या हॉर्स अक्षांश, उसके बाद सनातन पच्छुआ पवन, फिर अधो धुवी निम्न दाब और फिर धुवी पूर्वी पवन, आईए अब सुनते हैं पाठ, चक्रवात, प्राकृतिक आवेश, भारत के पूर्वी समुदरी तठ पर स्थित ओडिशा में बंगा की खाड़ी में उठने वाले चक्रवातों का खत्रा बना रहता है, 17-18 अक्टूबर 1999 को राज्ये के पांच जिलों में चक्रवात आया, 29 अक्टूबर 1999 को एक अन्य महा चक्रवात आया, जिसने राज्ये के एक बड़े भाग में तबाही मचाई, मुख्यता पवन का वेग, वर्षा एवं ज्वारिये प्रोथकर्ष से हानिया हुई, 260 किलोमीटर प्रती घंटे तक के वेग से चली पवन 36 घंटे से भी ज्यादा समय तक चलती रही, तीवर वेग वाली इस पवन ने पेड़ों को उखार दिया और कच्चे घरों को नश्ट कर दिया, अनेक प्रत आपूर्ती एवं टेलिफोन लाइने पूरी तरह से कट गई, चकरवात के फलस्वरूप लगातार तीन दिनों तक भारी वर्षा होती रही, इस वर्षा के कारण ओडिशा की प्रमुख नदियों में बाढ़ आ गई, चकरवाती पवनों के कारण उठी ज्वारिये त पूरी तरह से नश्ट हो गई, यहाँ एक चित्र दिया गया है और चित्र में दिखाया गया है कि चकरवात द्वारा विनाश किस प्रकार से आया, यहाँ तूटे हुए घर और भरा हुआ पानी हम देख सकते हैं। अब दाब के कारण यह चकरवात उत्पन हुआ और यह धीरे धीरे उत्तर पश्चिमी दिशाव में बढ़ा। गहन होकर इसने महा चकरवात का रूप धारण कर लिया और 29 अक्टूबर को सुबह 10 बजे ओडिशा के इरे सामा एवं बाली कुडा के बीच के क्षेत्रों को इस महा चकरवात ने भुवनेश्वर, कटक और 28 तटिये नगरों सहित ओडिशा के पूरे तट को बरवाद गर दिया। इससे लगभग 130 लाख लोग प्रभावित हुए, बहुत बड़ी संख्या में पशुओं की मौत हो गई, धान, सबजियों एवं फलों की खड़ी फसलों का भारी नुकसान हुआ, ज्वारिये प्रोतकर्ष से उत्पन हुई लवनता के कारण क्रिशी योग्य विशाल जाओ हो गए, साल, सागवान एवं बास के बागान वाले विशाल भूख शेत्र नश्ट हो गए, पारादीप एवं कोणार्क के बीच मैंग्रेओ के जंगल लुप्त ही हो गए। जब वायू में जलवाष्प की मातरा अत्यधिक होती है, तो उसे हम आरद्र दिन कहते हैं। जैसे जैसे वायू गर्म होती जाती है, इसकी जलवाष्प धारन करने की एक शमता बढ़ती जाती है, और इस प्रकार यह और अधिक आरद्र हो जाती है। आर्द्र दिन में कपड़े सुखने में काफी समय लगता है एवं हमारे शरीर से पसीना आसानी से नहीं सुखता और हम असहज महसूस करते हैं जब जलवाश्प उपर उठता है तो यह ठंडा होना शुरू हो जाता है जलवाश्प संगहनित होकर ठंडा होकर जल की बूंदे बनाते हैं बादल इन्ही जल बूंदों का ही एक समूह होता है जब जल की ये बूंदे इतनी भारी हो जाती हैं कि वायू में तैर न सकें तब ये वर्षण के रूप में नीचे आ जाती है आकाश में उड़ते हुए जेट हवाई जहाज अपने पीछे सफेद पथ चिन्ह छोड़ते हैं इनके इंजनों से निकली नमी संगहनित हो जाती है वायू के गतिमान न रहनी की स्थिती में यह संगहनित नमी कुछ देर तक पथ के रूप में दिखाई देती है पित्वी पर जल के रूप में गिरने वाला वर्षण वर्षा कहलाता है ज्यादतर भौम जल वर्षा जल से ही प्राप्त होता है पौधे जल संरक्षण में मदद करते हैं जब पहाडी पार्षफों से पेड काटे जाते हैं, तब वर्षा जल अनावरित पहाडों से नीचे बहता है, एवं नीचले इलाकों में बाढ़ का कारण बनता है. क्रिया विधी आधार पर वर्षा के तीन प्रकार होते हैं, संबहनी वर्षा, पर्वतिय वर्षा, एवं चक्रवाती वर्षा, और इसको हम चित्र संख्या 4.5 में देख सकते हैं, सबसे उपर जो चित्र है वो चक्रवाती वर्षा का है, इसमें देखते हैं ठंडी वायू एक पर्वती वर्षा में यहाँ पर एक पर्वत का चित्र है और यहाँ पर हम देखते हैं पर्वत की चोटी पर आर्द्रता के कारण बादल बन रहे हैं यह है पर्वती वर्षा और एक वर्षा और उसका नाम है संबहीनी वर्षा चित्र में यहाँ पर दिखाया गया है कि प्रि एवं जीव जन्तुओं के जीवित रहने के लिए वर्षा बहुत महतुपूर्ण है। इससे धरातल को ताजा जल प्रदान होता है। यदि वर्षा कम हो तो जल की कमी तथा सूखा हो जाता है। इसके विपरीत अगर वर्षा अधिक होती है तो बाढ़ आ जाती है। यही पर एक बॉक्स और बॉक्स का शीर्षक है क्या आप जानते हैं कि वर्षण के दूसरे रूप हिम, सहिम व्रिष्टी तथा ओला है। अभ्यास एक इन प्रश्णों के उत्तर दीजिए। क वायू मंडल क्या है। ख वायू मंडल का अधीकतर भाग किन दो गैसों से बना है। ग वायू मंडल में काउन सी गैस हरित ग्रिह प्रभाव पैदा करती है या ग्रीन हाउस एफेक्ट पैदा करती है। ग मौसम किसे कहते हैं। च वर्षा के तीन प्रकार लिखो। च वायू दाब क्या है। साथियों यहाँ पर कुछ प्रशन है और हर एक प्रशन के तीन तीन विकल्प हैं। उन तीन विकल्पों में से किसी एक विकल्प को आपको बताना है जो आप समझते हैं कि वो सही है। आईए सुनते हैं। इनमें से कौन सी गैस हमें सूर्य की हानिकारक किरणों से बचाती है। और यहाँ पर विकल्प के रूप में तीन विकल्प हमारे सामने हैं। जो पहला विकल्प है वो है कारवन डाय ओकसाइड, दूसरा नाइट्रोजन, तीसरा ओजोन। ख, वायू मंदल की सबसे महत्वपूर्ण परत है। यहाँ भी तीन विकल्प, पहला विकल्प शोभ मंदल, दूसरा विकल्प वाहे वायू मंदल, तथा तीसरा विकल्प मध्य मंदल, इनमें से कौन सा विकल्प सही है आपको बताना है। ग, वाईयूमंदल की इन परतों में कौन सा बादल विहीन है तीन विकलप एक बर फिर से आपके लिए पहला विकलप है छोभ मंदल, दूसरा समताप मंदल, और तीसरा मध्य मंदल ग, वाईयूमंदल की परतों में जब हम उपर जाते हैं तब वाईयूदाब तीन विकल्प यहाँ पर है पहला विकल्प है बढ़ता है दूसरा घड़ता है और तीसरा समान रहता है जब व्रिष्टी तरल रूप में पृत्वी पर आती है तो उसे हम कहते हैं पहला विकल्प बादल दूसरा विकल्प वर्शा और तीसरा विकल्प हिम तीन यहाँ दो स्तंभ हैं और दोनों स्तंभों में अलग-अलग शब्द हैं और आपको पहले स्तंभ से दूसरे स्तंभ का मिलान करना है तो आईए सबसे पहले सुनते हैं पहला स्तंभ क व्यापारीक पवने ख लू ग मानसून घ पवन और दूसरे स्तंभ में जिसका आपको पहले स्तंभ से मिलान करना है विकल्प यह है पहला सूर्य से आने वाली उर्जा दूसरा मौसमी पवन तीसरा पवन की एक शैतीज गती चौथा ओजोन गैस की परत पांच्वा स्थाई पवन और छट्वा स्थानिय पवन चार कारण बताईए आर्द्र दिन में गीले कपड़े सूखने में अधिक समय लेते हैं क्यों? ख भूमध्य रेखा से धूओं की ओर जाने पर आपतन की मात्रा घटती जाती है क्यों? प्रिष्ट संख्या 28 पांच आओ खेलें का दिये गए चार्ट की मदद से इस वर्ग पहली की समस्या को हल करें नोट यहां दिया हुआ है वर्ग पहली के उत्तर अंग्रेजी के शब्दों में है और यहां इसके नीचे इस वर्ग पहली को हम देख सकते हैं जिसमें अलग-अलग संख्याएं लिखी हुई है और अब आएए सुनते हैं इन संख्याओं के अंदर क्या-क्या हो सकता है सबसे पहले इस वर्ग पहली में अगर आप बाएं से दाहिनी और जाएंगे तो आपको यह संख्याएं मिलेंगी जो आपको इस वर्ग पहली में भरना है छे, एक भारतिये पेड़ जो 24 घंटे ऑक्सिजन प्रदान करने का असाधरन गोन रखता है आठ, वाईउ मंदल में मौझूद एक गैस जो केवल 0.03 प्रतिशत में पाई जाती है ग्यारह संख्या में है वाईउ मंदल की सबसे उपरी परत बारह, बहुत सारी गैसों का मिश्रण चौदा, जीवित रखने वाली गैस पंदरह, गतिशील वाईउ सोला, एक भारतिये पेड़ जिसका आउशधिये गुणों के लिए महत्व है इसी वर्ग पहली में जब आप उपर से नीचे आएंगे तो आपको इन संख्याओं का मिलान करना होगा एक, जलवाश्प की वाईउ में मात्रा दो, वाईउ मंदल में धूल कन के चारों और जलवाश्प का संघनन तीन, उत्तर भारत में ग्रिश्म रीतु में बहने वाली स्थानिये पवन का एक उदाहरण चार, वाईउ मंदल में छोटे अंतराल के लिए बदलाओ पांच, वर्षन का तरल रूप साथ, प्रिथ्वी के चारों और वाईउ की चादर नव, वाईउ दाब को नापने का यंद्र दस, सूर्य से आने वाली उर्जा तेरह, शीत में द्रिश्यता को कम करता है सत्रह, जब सूर्य हमारे सिर के उपर होता है, वह समय प्रिष्ट संख्या 29 इस प्रिष्ट में आपको एक कार्य दिया गया है एक सप्ता का मौसम कैलेंडर बनाएं विभिन प्रकार के मौसमों को दिखाने के लिए चित्रों या संकेतों का उपयोग करें यदि मौसम में बदलाव आता है तो आप एक दिन में एक से अधिक संकेतों का उपयोग कर सकते हैं उदाहरण के लिए वर्षा रुकने पर सूर्य बाहर निकलता है एक उदाहरण नीचे दिया गया है और वो उदाहरण इस प्रकार से है संख्या 1 उसमें संख्या 1 सूर्य पूरी तरह से निकला हुआ और इसमें हम कहेंगे जो मौसम है वो धूप वाला दिन है अब दो से साथ तक लगातार अलग-अलग स्थितियों का आपको चितरण करना है और मौसम के रूप में उसका नाम कॉलम दो में देना है यहां पाठ समाप्त हुआ अभी आप सुन रहे थे हमारा पर्यावरण ध्वनी पाठे पुस्तक का चौथा अध्याय शीर्शक्था वायू वाचन्स्वर अजी थोरो निर्मान सहयोग शानु मुक्सीम निर्मान विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुती CIET NCERT नई दिल्ली भारत कनला में चौधर अप की क्वोम्दी भारत युदीश